जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSK versus PBKS Dream11 analysis की, और जिसमें हम देखेंगे मोस्टली कि कौन से प्लेयर हमारे लिए अच्छे पिक होंगे, किन प्लेयर्स का किसका कैसा रिकॉर्ड है और पिच कैसी बिहेव करेगी और उस टाइप के पिच पे कौन से प्लेयर अच्छे रहेंगे, जिससे आपको Dream11 team बनाने में काफ़ी आसानी होगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगी, कुछ इंपॉर्टेंट जीएल रोटेशन, वो सब कुछ मिलेगा, लेकिन कहाँ? हमारे टेलीग्राम चैनल पे। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये है कि नीचे जो पिंड कमेंट है यानी फर्स्ट कमेंट, उसमें आपको टेलीग्राम का लिंक दिखाई देगा, उसे क्लिक कीजिए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो स्क्रीन पर दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कीजिए।
तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है टेलीग्राम ऐप पे। ये टेलीग्राम ऐप है, ऊपर टॉप में राइट साइड में आपको सर्च का ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पे जाके सर्च करेंगे at the rate Cricinformer, C R I C I N F O R M E R, at the rate Cricinformer search कीजिएगा। वहाँ पे आपको चार लाख दस हज़ार सब्सक्राइबर के आसपास एक चैनल दिखाई देगा। ये सब्सक्राइबर चेंज होते रहेंगे, लेकिन आपको फाइनल काउंट नीचे स्क्रीन पर दिख जाएगा, उस हिसाब से आप चैनल का अंदाज़ा लगा लीजिएगा। बस सेम इसी यूजर नेम वाले चैनल को ज्वाइन करना है और आप इसके बाद चैनल से आराम से जुड़ सकते हैं।
तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले एक लाख रुपए का फ्री गिवअवे चल रहा है vision11 पे, पचास हज़ार इस मैच में, पचास हज़ार नेक्स्ट मैच में। लगभग हर मैच में अच्छा खासा गिवअवे आता है, तो जिसके पास पैसे भी नहीं है वो भी यहाँ पे जीत सकता है। तो बहुत ही अच्छी साइट है, एंट्री फीस भी कम है, नीचे पिन कमेंट में लिंक है, साइन अप जरूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। तो मैच कहाँ पे होने वाला है, M A Chidambaram stadium Chennai में। और ये जो विकेट है ना चेपॉक स्टेडियम, ये बेसिकली दो टाइप का यहाँ पे पिच मिल रहा है, या तो एकदम बैटिंग फ्रेंडली हो रहा है या तो टू पेस विकेट होगा जहां पे स्पिनर्स को मदद मिलता है। और हिस्टोरिकली देखें ना तो ये इंडिया का one of the most spin friendly venue रहा है। हालांकि इस आईपीएल में वैसा पिच अभी तक उतना देखने को नहीं मिला है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यहाँ पे स्पिन फ्रेंडली ट्रैक्स मिलता है। और इवन पास्ट में आईपीएल मैचेस जब होते थे ना तो यहाँ पे जम के टर्न लेता था। तो ओवरऑल आप मान के चलिए या तो बैटर्स फ्रेंडली होगा जैसा फर्स्ट मैच में दिखा था, या फिर थोड़ा सा टू पेस विकेट होगा, मतलब फिर रन स्कोरिंग उतना ईजी नहीं होगा, एक सौ पचास एक सौ साठ के बीच में स्कोरिंग होगा। तो दोनों टाइप का हम प्रीव्यू देखेंगे कि कौन कब अच्छा पिक होगा, तो इसलिए वीडियो ध्यान से देखिएगा। बात करते हैं लास्ट के कुछ आईपीएल मैचेस। तो पिछले मैच में एसआरएच बहुत खराब खेली थी, एक सौ चौंतीस ही बना पाई थी, सीएसके आराम से जीत गई। हालांकि यहां पे टर्न मिल रहा था स्पिनर्स को, पेस को दो ही विकेट मिला, स्पिनर्स छह विकेट लेके गए। फिर ये देखिए आरआर ने एक सौ पचहत्तर, सीएसके एक सौ बहत्तर बनाया, चेन्नई ने दो सौ सत्रह, एलएसजी दो सौ पांच बना लेके गया। तो इसमें थोड़ा बल्लेबाजों को ज्यादा एडवांटेज था, लेकिन रह रह के स्पिनर्स के मुफीद विकेट भी मिलेंगी। तो प्रीव्यू दोनों हिसाब से देखिएगा कौन स्पिन का अच्छा प्लेयर है, कौन कैसा प्लेयर है, उस हिसाब से आप डिसाइड करेंगे तो ज्यादा अच्छा है। बात करें यहां पे कुछ इस वेन्यू के हिस्टोरिकल रिकॉर्ड की, तो एक बात ध्यान देना है कि मैच होने वाला है दोपहर में, और सबसे बड़ी बात यहाँ की विकेट स्लो डाउन होती रहती है, खासकर सेकेंड इनिंग में। जब इवनिंग मैचेज होते हैं तो यहाँ पे ड्यू फैक्टर अच्छा खासा आता है मोस्ट ऑफ द टाइम, तो क्या होता है वो जो विकेट स्लो डाउन होता है उसको कंपनसेट कर देता है ड्यू फैक्टर। लेकिन डे गेम है तो ज्यादा चांसेज है कि टॉस जीत के लोग यहाँ पे बैटिंग करना ही पसंद करेंगे, क्योंकि यहाँ पे सेकेंड इनिंग में विकेट स्लो हो जाता है, स्पिनर्स को टर्न थोड़ा ज्यादा बढ़ जाता है। तो सेकेंड इनिंग के स्पिनर्स वैसे भी आपके लिए अच्छे पिक इस वेन्यू पे रहेंगे, और भले ही विकेट स्लो भी ना हो तब भी, तो ये ध्यान देना है। टोटल मैचेज अगर हम देखें 2019 से, तो बैटिंग फर्स्ट ने 6 जीते हैं, बैटिंग सेकंड ने 5 जीते हुए हैं। और सीएसके इस वेन्यू पे अगर हम उनका रिकॉर्ड देखें ना तो बहुत लगभग अनबीटेबल से बन जाते हैं। बयालीस मैचेज जीते हैं 59 मैचेज में, तो काफी अच्छा रिकॉर्ड बोलेंगे। आगे बढ़ते हैं, हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो सीएसके ने 16 जीता है, पंजाब ने 12 जीता है। और अगर हम ऑन द पेपर टीम भी देखें तो सीएसके का पलड़ा ज्यादा भारी नजर आएगा। बात कर लेते हैं Chennai super super Kings team के प्रीव्यू की, तो परफॉर्मेंस काफी अच्छा चल रहा है। हालांकि इस सीजन थोड़ा टक्कर ज्यादा हो रहा है, इसलिए चौथे नंबर पे है। अभी एक मैच पहले फर्स्ट नंबर पे भी चल रहे थे। टीम काफी अच्छी है और अभी तक का परफॉर्मेंस बढ़िया रहा है। बात करते हैं इनके टीम में चेंजेस की, तो मुझे नहीं लगता कुछ खास चेंज होने वाला है। पथिराना को ये लगातार बैक कर रहे हैं। वहीं दीपक चहर का अभी हो रहा था कि शायद इसी समय आ सकते थे, लेकिन अब सुनने में आया एक नया अपडेट आया है कि फर्स्ट वीक में उनके खेलने के चांसेस ज्यादा हैं, तो दीपक चहर नहीं खेलेंगे। बेन स्टोक्स अगर फिट भी हो जाते हैं ना तो मुझे उनको अब इस टीम में उनके लिए जगह नहीं दिखाई दे रहा है हाल फिलहाल अगर हम बात करें तो। तो बात करते हैं इनके प्रोबेबल इलेवन की एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। मोस्ट ऑफ द ओवर की बात करें तो देखिए जडेजा, तिच्छड़ा, तुषार देशपांडे, पाठीराना, एक दो तीन चार, ये इनके मेन बॉलर्स हैं। पांचवें बॉलिंग ऑप्शन में यहां से आकाश सिंह आएंगे, तो ये पांच मेन बॉलर्स हो जाते हैं। लेकिन आकाश सिंह मोस्टली दो या तीन ओवर कर रहे हैं और वो जो ओवर बचेंगे मोइन अली करते हुए नजर आएंगे। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर विकेट स्लो होगा तो मोइन अली के ओवर्स और बढ़ जाएंगे, शायद तीन ओवर के आसपास कर जाए, ये ध्यान देना है। और उस केस में तुषार देशपांडे या पथिराना का एक आध ओवर कट सकता है, तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। बाकी डेथ ओवर्स की बात करें तो वो इनका कंफर्म है, देशपांडे और पथिराना ही डेथ में करते नजर आ रहे हैं। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान देना है, नंबर ऑफ लेफ्ट हैंडर्स देखिए इधर अच्छे खासे लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज हैं और इसका सीधा साधा इंडिकेशन है कि सामने वाली टीम ऑफ ब्रेक उनके जो पार्ट टाइम गेंदबाज है ना उनको यूज करेगी, और स्लो विकेट होगा तो और इंपॉर्टेंस उनका हो जाएगा क्योंकि वो लोग बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। अब हम चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में, टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आते हैं ऋतुराज गायकवाड़। कोई भी विकेट हो हमेशा अच्छा खेलते हैं, इस सीजन लाजवाब फॉर्म चल रहा है, 45.28 का एवरेज है। स्पिन के बहुत ही तगड़े प्लेयर माने जाते हैं और इनफैक्ट ये डोमेस्टिक क्रिकेट में ना वन ऑफ द टॉप बल्लेबाज स्पिनर्स के माने जाते हैं। बेहतरीन फॉर्म में मस्ट हैव पिक रहेंगे, इवन कैप्टनसी ऑप्शन में भी आप कंसीडर कर सकते हैं। हेड टू हेड वेन्यू उतना अच्छा नहीं है लेकिन बल्लेबाज बहुत ही शानदार है, जरूर कवर कीजिए। फिर आते हैं डेवोन कॉनवे जो कि स्पिन के बहुत ही लाजवाब बल्लेबाज माने जाते हैं। पिछले मैच में थोड़ा बैड लक था, टाइमिंग ही शुरुआत से नहीं कर पाए तो कुछ खास नहीं किया, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है बहुत ही तगड़े प्लेयर, इंपैक्ट वाले प्लेयर और फॉर्म देखिए 46 का एवरेज है और एक साइड से एंकर करते हुए खेलते हैं। इनका देखेंगे वेन्यू पे रिकॉर्ड तो 87 का एवरेज है, इस विकेट पे काफी खेलना पसंद कर रहे हैं। मस्ट है पिक, कैप्टनसी के सेफ चॉइसेज में से एक रहेंगे। फिर आते हैं अजिंक्य रहाणे, जो कि कह सकते हैं इस समय कैरियर के बेस्ट फॉर्म में चल रहे हैं, क्योंकि इतना कंसिस्टेंट ये पूरी जिंदगी नहीं रहे कि 45 का एवरेज हो और 190 का स्ट्राइक रेट हो। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है बहुत ही अच्छा टाइमिंग कर रहे हैं। इनको कब छोड़ सकते हैं, देखिए अगर स्लो विकेट होता है, जैसे आता है कि चेन्नई का विकेट एकदम रैंक टर्नर हो, तो ये स्पिन के उतने अच्छे प्लेयर नहीं माने जाते और फिर स्पिनर्स पे ये विकेट फेंकते भी हैं, तो इसीलिए स्लो विकेट एकदम होता है तब आप इनको छोड़ सकते हैं। बैटिंग विकेट है तो जिस हिसाब से फॉर्म चल रहा है ना आपको कवर करना चाहिए, क्योंकि बेहतरीन टाइमिंग इस समय कर रहे हैं। हेड टू हेड वेन्यू उतना अच्छा नहीं है और वेन्यू इसीलिए अच्छा नहीं है क्योंकि ये विकेट पास्ट में एकदम स्पिन फ्रेंडली रहा है और ये स्पिन फ्रेंडली पे नहीं चलते ज्यादा, स्पिन के बहुत ही खराब प्लेयर माने जाते हैं, खासकर रैंक टर्नर पे। बैटिंग विकेट पे स्पिन अच्छा खेलते हैं। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं शिवम दुबे, जो कि बहुत ही तगड़े हिटर हैं और काफी अच्छा इन्होंने फॉर्म भी इस सीजन दिखाया है। इतने कंसिस्टेंट नहीं जाने जाते, लेकिन तीन मुकाबलों में लगातार हाफ सेंचुरी बना चुके हैं। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, ये बेसिकली स्पिन को हिट करने के लिए भेजे जाते हैं, क्योंकि ये जब तक रहते हैं ना स्पिनर्स को जम के हिट करते हैं। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्लो विकेट पे इनका रिकॉर्ड बहुत ही खराब रहा है और स्लो विकेट पे जनरली ये नहीं चलते हैं। आप वेन्यू पे भी रिकॉर्ड देखेंगे तो उतना अच्छा नहीं है। ऐसे स्पिन के अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड अच्छा है, मतलब बैटिंग फ्रेंडली पे स्पिन को अच्छा खेलते हैं, लेकिन एक होता है कि जब रैंक टर्नर होता है ना तब अच्छा नहीं खेलते। तो अगर आता है कि नहीं पिच स्लो एंड लो होगी तब उतने अच्छे पिक नहीं होंगे, बैटिंग फ्रेंडली पिच रिपोर्ट आता है तब आप इन पर रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि इस समय बेहतरीन फॉर्म में। मैं इनके कंसिस्टेंसी पे फिर भी भरोसा नहीं करता, लेकिन फिलहाल टाइमिंग बहुत ही जबरदस्त कर रहे हैं और अच्छा खासा हिटिंग कर रहे हैं, तो आप रिस्क ले सकते हैं इन पे, खासकर तब जब बल्लेबाजों के मुफीद विकेट हो, तो ये ध्यान देना है। फिर आते हैं मोइन अली। अगर बात करें इस समय तो इनका कुछ खास उतना रोल नहीं दिखाई दे रहा है, बैटिंग काफ़ी नीचे हो चुका है, शिवम दुबे इनके ऊपर ही आ रहा है, प्लस बॉलिंग भी उतना ज़्यादा नहीं मिल रहा है। लेकिन सामने अगर आप देखेंगे तो धवन है, अथर्व ताइडे हैं, तो उनके अगेंस्ट ये बॉलिंग कर सकते हैं कुछ ओवर्स, और आ, मतलब कि दो ओवर के आसपास आकाश सिंह पूरे over most of the time कर नहीं रहे, तो दो ओवर इनका मान के चलिए मिलना ही मिलना है। प्लस बैटिंग में हैं तगड़े हिटर, लेकिन बहुत बड़ा स्कोर जल्दी नहीं करते, बीस पच्चीस run most of the time आपको बनाते हुए दिखाई देंगे। तो अगर आप वैसे देखें तो बीस पच्चीस रन प्लस एक आध विकेट अगर मिल जाता है तो एक ठीक ठाक ऑप्शन हो जाते हैं। अब ये कैप्टनसी के उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हाँ, अगर हो जाता है कि स्लो विकेट है तब तो इनको देखिए बॉलिंग भी अच्छा खासा मिलेगा और उस केस में आप इनको जीएल में कैप्टन भी कर सकते हैं, ये ध्यान देना है। ओवरऑल स्मॉल लीग में आपको कवर करना चाहिए, उसका रीजन ये है कि दो ओवर के आसपास बॉलिंग प्लस बैटिंग में आके ये पच्चीस तीस रन बनाने का मादा रखते हैं, तो ये ध्यान दीजिएगा। वेन्यू पे परफॉर्मेंस बैटिंग से अच्छा नहीं है क्योंकि ये भी रैंक टर्नर के बहुत अच्छे वो नहीं है, लेकिन विकेट देखिए चार मुकाबलों में छह विकेट ले चुके हैं। क्यों? क्योंकि जब टर्न होगा तो इनके विकेट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अंबाती रायडू पहले स्पिन के बहुत ही तगड़े हिटर हुआ करते थे, लेकिन इस समय आते हिट करने जा रहे हैं, वहां पे विकेट फेंक दे रहे हैं, आराम से छोड़ सकते हैं। रविंद्र जडेजा बहुत ही शानदार गेंदबाज और इस समय तो बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं, हर मैच में एक या दो विकेट मिल रहा है, प्लस बैटिंग में भी धोनी इनको अपने ऊपर ही भेज रहे हैं और अगर हम देखें तो बीस का एवरेज है, डेढ़ सौ का स्ट्राइक रेट है, ओवरऑल मस्ट have pick रहेंगे।
अगर होता है स्लो विकेट तो आप इनको कैप्टनसी ऑप्शन में भी रख सकते हैं। जैसे ही स्लो विकेट होगा तो आप बल्लेबाजों को कैप्टनसी से हटा के ऑलराउंडर्स में आ सकते हैं, खासकर जडेजा को तब आप कैप्टनसी ऑप्शन में रख सकते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। बहुत ही अच्छे बल्लेबाज हैं और प्लस गेंदबाजी भी काफी शानदार करते हैं। एम एस धोनी स्पिन के बहुत ही तगड़े प्लेयर, लेकिन मोस्ट बैटिंग ही नहीं आ रही है तो उसका कुछ डिस्कशन करने का फायदा नहीं। महेश तिछड़ा अच्छे गेंदबाज हैं और जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर टर्न होगा तो फिर इनको विकेट अच्छा खासा मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, सामने वाली टीम में जैसे लियाम लिविंगस्टन है, जितेश शर्मा है, ये लोग हर बॉल हिट करने जाते हैं तो कई बार फंस जाते हैं, तो स्लो विकेट हुआ तो ये एकदम मस्ट have pick रहेंगे, नहीं तो बेसिकली इनको सेकेंड इनिंग में ज्यादा विकेट मिलता है, खासकर चेन्नई जब प्रेशर बना के रहता है। फर्स्ट इनिंग में एक आध विकेट मिलेगा, कभी कभार ज्यादा से ज्यादा मतलब दो विकेट ले पाएंगे, तो फर्स्ट इनिंग में उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे, लेकिन वही रैंक टर्नर होता है तो आपके लिए दोनों ही इनिंग में अच्छे पिक होंगे, ये ध्यान देना है। फिर आते हैं तुषार देशपांडे, बहुत ही लकी गेंदबाज। अब लकी इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि इनको मोस्ट ऑफ द टाइम जो विकेट है ना मिल रहा है, लाइन लेंथ उतना अच्छा नहीं है, जम के पिटाई भी हो रहा है, और इवन इनका इकोनॉमी में देख रहा था टोटल 11 के आसपास है, डेथ में वो बढ़ के पहुंच जाता है 13 के आसपास, लेकिन वही है डेथ ओवर्स में गेंदबाजी कर रहे हैं फर्स्ट इनिंग में, और सेकंड इनिंग में चेन्नई ने मोस्ट ऑफ द टाइम इनका दबाव बना के रखा हुआ है, तब भी विकेट मिल रहा है। हाँ, इनके पास वेरिएशन है कुछ, थोड़ा सा लेंथ पे गेंदबाजी ज्यादा करते हैं और कटर्स का भी इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन वही है कि बल्लेबाज मारने के चक्कर में जल्दी इनको आउट होते हैं। पिछले मैच में भी वही हुआ था, हर बॉल मारने जा रहे थे यशस्वी भी लास्ट में, तब वो उनका विकेट गिरा और ऐसे ही एक और बल्लेबाज आउट हुए। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये विकेट लेके जाते हैं, तो मतलब एक या दो विकेट आपको मोस्ट ऑफ द टाइम दिलाएंगे, तो इसलिए एक ठीक ठाक ऑप्शन होंगे, चाहे फर्स्ट बॉलिंग हो चाहे सेकंड बॉलिंग हो, आपके लिए आपके लिए बढ़िया पिक होंगे। फिर आते हैं एम पाठीराना, इन्होंने उनसे अच्छी लाइन लेंथ मेंटेन किया हुआ है, पिछले मैच में पिटाई हो गया था, नहीं तो और सारे मैचों में अच्छी गेंदबाजी किया, यॉर्कर्स के लिए जाने जाते हैं, स्लिंगी एक्शन के लिए, बस वही है कि वेरिएशन इनके पास उतना ज्यादा नहीं है तो वो उतना सक्सेसफुल नहीं हो पा रहे हैं, लेकिन फिर भी आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं। इनका सिलेक्शन बहुत कम होगा, लेकिन अगर आप देख रहे होंगे ना तो धोनी इन पे इतना विश्वास कर रहे हैं कि पिछले मैच में सोलहवां ओवर भी किया, अट्ठारहवां भी किया और बीसवां भी किया, मतलब ऐसा कोई अगर गेंदबाजी करे ना सोलह अट्ठारह बीस तो फिर उसके विकेट लेने के चांसेज अच्छे खासे रहते हैं, तो इसलिए ये आपके लिए बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं, खासकर फर्स्ट बॉलिंग में। सोलह अट्ठारह बीस करेंगे तो पिछला मैच अनलकी बोल सकते हैं, नहीं तो मोस्ट ऑफ द टाइम कोई मतलब खराब से भी खराब गेंदबाजी अगर सोलह अट्ठारह बीस करे तो उसको विकेट मिलना तय रहता है। तो फर्स्ट बॉलिंग के केस में एक बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक होंगे। आकाश सिंह कुछ खास उतनी गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं, कभी भी पिटाई हो जा रहा है, ओवर्स भी कम हो जा रहे हैं, आप आराम से छोड़ सकते हैं, नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई खेलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, लेकिन उससे पहले माई मास्टर इलेवन पे ढेर सारे गिवअवे चल रहे हैं, प्लस ऑफर्स चल रहा है, बहुत ही तगड़ा डिपॉजिट ऑफर चल रहा है, तो मिस मत कीजिएगा। पचास हजार रुपए का गिवअवे इस मैच में, सेकंड मैच में भी पचास हजार रुपए का गिवअवे और हर मैच में चलता रहता है। प्लस वीकेंड बोनांजा ऑफर चल रहा है, कल तक ही रहेगा। पाँच परसेंट आपको रियल कैश मिलेगा, कोई भी डिपॉजिट सौ रुपए के ऊपर करते, कोड यूज करना है I T L T twenty L, ये कोड यूज करेंगे और आपको पाँच परसेंट रियल कैश एक्स्ट्रा मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, रियल कैश हर कॉन्टेस्ट में यूज होता है। और उसके अलावा ये डिपॉजिट सॉरी इन्वेस्टर्स का लीडर बोर्ड चल रहा है पंद्रह दिनों के लिए, पच्चीस अप्रैल से स्टार्ट है दस मई तक, तो इसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो हाई इन्वेस्टर्स हैं। अभी भी अच्छा खासा अमाउंट आपके जीतने के चांसेस रहते हैं, लगातार ढेर सारे ऑफर्स आते रहते हैं, तो इंतजार किसका कर रहे हैं, नीचे पिन कमेंट में लिंक है, साइन अप करके अपनी जर्नी जरूर स्टार्ट कीजिए। अब बात कर लेते हैं पंजाब किंग्स टीम के प्रीव्यू की। तो पंजाब किंग का परफॉर्मेंस उतना अच्छा अभी तक नहीं रहा है, फिफ्टी फिफ्टी अभी तक मैचेस जीता हुआ है, लेकिन फिर भी अपने पोटेंशियल के अनुसार अच्छा ही प्रदर्शन किया है, क्योंकि बीच में धवन नहीं खेले, रबाडा नहीं खेले, तभी परफॉर्मेंस अच्छा ही चल रहा था। बात करते हैं प्रोबेबल इलेवन की, तो आपको 12 प्लेयर दिखाई दे रहे होंगे, इसलिए क्योंकि ये बेसिकली एक प्लेयर को इंपैक्ट प्लेयर के रूप में लाते हैं, वो है प्रभसिमरन सिंह। तो इनका बैटिंग ऑर्डर ना बदले इसलिए मैंने 12 प्लेयर दिखा दिया। तो फर्स्ट बैटिंग होगा तो प्रभसिमरन रहेंगे, एक बॉलर नहीं रहेगा जो बाद में आएगा इंपैक्ट प्लेयर में, और वहीं सेकंड बैटिंग होगा तो प्रभसिमरन इंपैक्ट के रूप में आएंगे ओपन करने के लिए। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मोस्ट ऑफ द ओवर की बात करें तो अर्शदीप करते हुए दिखाई देंगे, वहीं पर अगर हम बात करें तो रबाडा है और सैम करन है, ये तीन इनके मेन बॉलर्स हैं, बारह ओवर, और राहुल चहर से भी आप मान के चलिए अच्छे खासे ओवर्स। अब जो ओवर्स होंगे ना वो हरप्रीत बरार, लियाम लिविंगस्टन और सिकंदर रजा, इनमें डिवाइड होंगे। चार ओवर इनको मिलके करना है, सामने लेफ्ट हैंडर्स ज्यादा हैं तो हो सकता है हरप्रीत बरार उतना ज्यादा ओवर ना करे, लेकिन वही टर्निंग पिच होगा तो हरप्रीत बरार कंफर्म अच्छा खासा ओवर करेंगे। और लिविंगस्टन, सिकंदर रजा मोस्टली लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट यूज किया जाएंगे। लिविंगस्टन ऑफ ब्रेक भी कर लेते हैं, लेग स्पिनर भी कर लेते हैं, वही सिकंदर रजा ऑफ ब्रेक भी कर जाते हैं और फिर नंबर चार पे भी आ रहे हैं, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डेथ ओवर्स अगर आप देखेंगे तो रबाडा और अर्शदीप सिंह को आप, सॉरी रबाडा नहीं, अर्शदीप सिंह और सैम करन को आप डेथ में बॉलिंग करते हुए देखेंगे, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। अब हम चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में, टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आते हैं शिखर धवन, बहुत ही शानदार बल्लेबाज और चाहे जैसी पिच होना ये एक साइड एंकर करते हुए अच्छा खेलते हैं, बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। अगर हम बात करें अभी तक के परफॉर्मेंस की तो इस सीजन इनका परफॉर्मेंस काफी लाजवाब है और हेड टू हेड देखिए 44.7 का एवरेज है, वेन्यू पे भी 38.7 का एवरेज है। काफी टेक्निकल बल्लेबाज, मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा स्कोर करते हैं, मस्ट हैव पिक रहेंगे। अगर बैटिंग विकेट होता है तो आप कैप्टनसी ऑप्शन में भी कंसीडर कर सकते हैं। प्रभसिमरन सिंह टोटली हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज, कभी कभार ज्यादा स्कोर करेंगे, आराम से छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं अथर्व ताइडे, लास्ट के दोनों मैचों में इंप्रेस किया, एक में अटैकिंग 29 किया, फिर पिछले मैच में भी अपना टैलेंट दिखाया कि डोमेस्टिक में क्यों इनको टैलेंटेड बोला जाता है, लेकिन इनसे बहुत अच्छे बल्लेबाज अभी मौजूद हैं, उनको कवर कीजिए। ये कंसिस्टेंटली परफॉर्म करने रखते हैं तब आप एक बार रिस्क ले सकते हैं, जीएल में ट्राई करेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर आते हैं सिकंदर रजा, ठीक ठाक ऑलराउंडर हैं, खासकर इस लेवल पर मैं बहुत बड़ा ऑलराउंडर इनको नहीं मानता, लेकिन टीम ने इनको नंबर चार पे भेजना स्टार्ट कर दिया है और नंबर चार पे आके ये ठीक ठाक खेल सकते हैं। और प्लस अगर टर्निंग वाला विकेट होता है तो कुछ ओवर्स बॉलिंग भी करेंगे और सामने लेफ्ट हैंडर्स हैं तो एक दो ओवर बॉलिंग भी मिल सकता है, मतलब एक ठीक ठाक ऑप्शन आपके टीम में रहेंगे। नंबर चार पे आके पच्चीस तीस रन बना सकते हैं और उसके अलावा एक आध विकेट भी लेके गए तो अपना काम बखूबी कर देंगे, तो मतलब ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे, ना ज़्यादा अच्छे ना ज़्यादा खराब। अगर वही एकदम स्लो विकेट होगा तब बॉलिंग भी अच्छा खासा करने के चांसेज इनके हो जाएंगे, सामने लेफ्ट हैंडर्स अच्छे खासे हैं। फिर आते हैं लियाम लिविंगस्टन, धीरे धीरे रंग में आते हुए दिखाई दे रहे हैं, पिछले मैच में काफी अच्छे रंग में दिखाई दे रहे थे, हालांकि विकेट फेंक दिया। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक या दो ओवर इनको भी बॉलिंग मिलता रहता है।
इसलिए आपके टीम में अच्छे ऑप्शन होंगे, जरूर ट्राई करने की कोशिश कीजिए। स्लो विकेट पर चलने के चांसेस कम रहते हैं, लेकिन फिर बॉलिंग के ओवर्स बढ़ सकते हैं, इसलिए आपको इनको कवर जरूर करना चाहिए। और बैटिंग विकेट हुआ तब तो सीधे सीधे ले लीजिएगा, क्योंकि तगड़ा हिटिंग कर सकते हैं। Sam Curran wicket taking nature के गेंदबाज हैं, प्लस आपको बैटिंग बैकअप भी देंगे, बल्ले से भी अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं। सत्ताईस का एवरेज है इस सीजन, हालांकि उतना विकेट नहीं ले पाए, लेकिन विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है। खासकर फर्स्ट बॉलिंग आ गया तब तो डेथ में कंफर्म गेंदबाजी करते हैं और वहां पे फिर बंडल्स में विकेट लेने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो फर्स्ट बॉलिंग के केस में एक safe captaincy option, even second bowling में भी आप कैप्टन कर सकते हैं आराम से, क्योंकि डुअल रोल रहता है। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं जितेश शर्मा, अच्छे हिटर हैं, लेकिन वही है बहुत बड़ा नॉक हमेशा नहीं खेलेंगे, आराम से छोड़ सकते हैं। शाहरुख खान, इनके साथ भी वही है, ज़्यादा बैटिंग नहीं मिलता। हरप्रीत बराड़ गेंदबाज काफी अच्छे हैं, लेकिन एक तो सामने लेफ्ट हैंडर्स ज़्यादा हैं और दूसरा टीम इन पर बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं कर रही है, दो ओवर के आसपास ही गेंदबाजी मिल रहा है, इसलिए उतने अच्छे पिक नहीं होंगे अनटिल अनलेस कि एकदम स्लो विकेट ना हो जाए। स्लो विकेट भी हो जाएगा तो उनके पास अच्छे खासे स्पिन के ऑप्शन है, तब भी हो सकता है ओवर्स कम रहे, इसीलिए जीएल में ही ट्राई करना है, वो भी स्लो विकेट पे। कैगिसो रबाडा पिच चाहे जैसी हो, मोस्ट ऑफ द टाइम इनको विकेट मिलता ही मिलता है और जनरली विकेट टेकिंग टाइप के गेंदबाज है, most of the time wicket मिलेगा और एक बढ़िया ऑप्शन है, वर्ल्ड क्लास गेंदबाज है, आपको इनको जरूर कवर करना चाहिए, चाहे फर्स्ट बॉलिंग हो चाहे सेकंड बॉलिंग। तीन मुकाबले खेले हैं, टोटल पांच विकेट ले चुके हैं। फिर आते हैं राहुल चहर, जिनका परफॉर्मेंस इस समय बहुत ही कह सकते हैं विकेट वाइज खराब चल रहा है, विकेट टेकिंग वाइज नहीं तो गेंदबाजी ठीक ठाक किया, इकोनॉमिकल रहे हैं, लेकिन विकेट उतना ज़्यादा नहीं मिल रहा है और उसका रीजन ये है, ये अपना वेरिएशन उस हिसाब से नहीं बॉल कर पा रहे हैं इस समय। ओवरऑल अगर एकदम स्लो विकेट होता है तभी रिस्क लीजिएगा, नहीं तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। हेड टू हेड उतना अच्छा नहीं है, लेकिन वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा है। उसका रीजन क्या है कि ये स्लो विकेट रहता है तो यहाँ पे टर्न मिलता है, तो स्लो विकेट अगर हुआ तो एक बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक होंगे। इनका सिलेक्शन कम होगा लेकिन इनके विकेट मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे, क्योंकि स्पिनर्स को यहाँ पे तब अच्छा खासा विकेट मिलता है। अर्शदीप सिंह बहुत ही शानदार गेंदबाज, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं, यॉर्कर्स के लिए जाने जाते हैं। शुरुआती ओवर्स में यहाँ मूवमेंट की ज़्यादा उम्मीद मैं कर नहीं रहा हूँ और उसके अलावा कटर्स का भी अच्छा इस्तेमाल कर लेते हैं। जनरली एक या दो विकेट जरूर मिलेगा इनको, जरूर कवर कीजिए, बहुत ही शानदार गेंदबाज है। फिर आते हैं मैट शॉर्ट, मोस्ट प्रॉब्ली नहीं खेलेंगे, नीचे और कोई आपको खेलता हुआ नहीं दिखाई देगा। तो दोस्तों मैचअप्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले कॉनवे की बात करें तो कॉनवे का अगर हम रिकॉर्ड देखें तो थोड़ा सा अर्शदीप के अगेंस्ट गड़बड़ है। तीन बार कॉनवे ने टी ट्वेंटी I में अर्शदीप को आउट किया हुआ है। अगर बात करें धोनी का, धोनी चहल के अगेंस्ट थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं, हालांकि ज़्यादा बैटिंग आ ही नहीं रहा है और चहर उस समय गेंदबाजी भी नहीं करेंगे। ऋतुराज की बात करें, ये अर्शदीप और रबाडा के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं। अर्शदीप ने इनको दो बार आउट किया, रबाडा ने अगर बात करें टी ट्वेंटी डी में तो तैंतीस रन बनाने में दो बार आउट किया, टी ट्वेंटी I में भी इनको एक बार आउट कर चुके हैं। रहाणे, इन्होंने ज़्यादा उतना खेला नहीं हुआ है किसी को। आगे बढ़ते हैं, बात करें अंबाती रायडू की तो ये रबाडा के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं और इस समय तो आते ही पहले बॉल पे हिट करने जा रहे हैं, विकेट फेंक दे रहे हैं। दुबे की बात करें, दुबे भी रबाडा के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं और दुबे को अगर एक्स्ट्रा पेस पे शॉर्ट बॉलें मिलती है ना तो कई बार विकेट फेंकते हैं, तो वो चांसेज रहेंगे, इसलिए रबाडा को तुरंत इनको आते ही बॉलिंग पे लाया जाएगा। जडेजा की बात करें तो जडेजा भी रबाडा के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, दो बार आउट हो चुके हैं। मोइन अली ये किसी को भी हिट करने में विकेट फेंक देते हैं, फिलहाल बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किसी के अगेंस्ट नहीं है। जितेश शर्मा ने ज़्यादा खेला नहीं हुआ है। धवन की बात करें तो धवन मोइन के अगेंस्ट दो बार विकेट फेंक चुके हैं ओडीआई फॉर्मेट में, हालांकि टी ट्वेंटीज में रन तो ज़्यादा नहीं बनाया लेकिन विकेट नहीं फेंका हुआ है।
आगे चलते हैं, बात करें लियाम लिविंगस्टन का तो कोई खास स्ट्रगल देखने को यहाँ नहीं मिलेगा। सैम करन की बात करें, ये सेंटनर के अगेंस्ट फंसे हुए हैं, लेकिन सेंटनर खेलते हुए दिखाई नहीं देंगे। सिकंदर रजा ने ज़्यादा खेला नहीं हुआ है किसी के खिलाफ। अब बात कर लेते हैं कौन सा प्लेयर किस टाइप के बॉलर्स के अगेंस्ट स्ट्रगल करता है। कॉनवे की बात करें तो इनको एक्स्ट्रा पेस उतना पसंद नहीं है, तो रबाडा के ओवर्स इनके अगेंस्ट रहेंगे ठीक ठाक। आगे चलते हैं, एम एस धोनी की बात करें, ये किसी के अगेंस्ट स्ट्रगल उतना नहीं करते हैं आ, किसी बॉलिंग टाइप के अगेंस्ट। ऋतुराज की बात करें तो ये लेफ्ट आर्म पेसर्स के अगेंस्ट शुरुआती ओवर्स में थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं और अर्शदीप के अगेंस्ट आपने देखा होगा विकेट फेंका हुआ है, लेकिन यहाँ ज़्यादा मूवमेंट नहीं है तो क्या पता अच्छे से खेल रहे हैं उनको और इस समय अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं। अंबाती रायडू ये लेफ्ट आर्म पेसर और चाइना मैन के अगेंस्ट ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं। अजिंक्य रहाणे की बात करें तो आप देखेंगे मोस्टली इनके जो इनका जो कमजोरी है ना स्पिनर्स हैं, china man, leg spinner, off break गेंदबाज, तो इनके अगेंस्ट यूज किया जाएगा। अश्विन के अगेंस्ट भी आपने देखा होगा अच्छा खासा विकेट फेंका हुआ है इन्होंने, तो ये स्पिनर्स के अगेंस्ट खासकर रैंक टर्नर अगर हुआ ना तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ उतने अच्छे पिक नहीं होंगे, क्योंकि इनका स्पिन का गेम उतना अच्छा नहीं है। बैटिंग फ्रेंडली पे बहुत अच्छा स्पिन खेलते हैं, इनसाइड आउट स्ट्रोक अच्छा खेलते हैं। बात करें रविंद्र जडेजा की तो रविंद्र जडेजा काफ़ी नीचे बैटिंग करने आते हैं, तो इनका मैचअप देखने से आपको फायदा है नहीं। मोइन अली की बात करें तो ये भी स्पिनर्स को हिट भी करते हैं, स्ट्राइक रेट अच्छा रहता है, लेकिन विकेट भी फेंकते हैं। Left arm orthodox, leg spinner दोनों के अगेंस्ट रिकॉर्ड खराब है और इनके आ, मतलब ये आएंगे एक दो छक्के मारते हैं, मेन ये गेंदबाजों के ईगो से खेलते हैं, हिट करेंगे फिर एक आग पे आउट हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, शिवम दुबे की बात करें, शिवम दुबे का अगर आप देखेंगे ना तो स्पिनर्स के अगेंस्ट रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है, ऑफ ब्रेक को काफी अच्छा खेल लेते हैं, पैंसठ का, लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट सैंतीस दशमलव दो का एवरेज। लेकिन अगर वही देखेंगे एक्स्ट्रा पेस ना तो राइट आर्म एक्स्ट्रा पेस उन्नीस का एवरेज है, लेफ्ट आर्म मीडियम पेस 19.4 का एवरेज है। मतलब अर्शदीप और रवाडा दोनों ही इनके लिए खतरे वाले गेंदबाज रहेंगे। धमन की बात करें, ये लेफ्ट आर्म एक्स्ट्रा पेस के अगेंस्ट थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं और बाकी सबके अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड अगर हम देखें तो वो ठीक ठाक है। लिविंगस्टन की बात करें तो ये चाइना मैन और ऑफ ब्रेक के अगेंस्ट थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं, मतलब कि इनके अगेंस्ट क्या पता मोइन अली या तिछड़ा को लाया जाएगा, खासकर तिछड़ा को जरूर लाया जाएगा। सिकंदर रजा की बात करें तो ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और ऑफ ब्रेक के अगेंस्ट थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं, लेफ्ट आर्म मीडियम पेस के अगेंस्ट भी वीक है, लेकिन कोई अच्छा लेफ्ट आर्मर उधर है नहीं, तो मोस्ट प्रॉब्ली यही लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और ऑफ ब्रेक इन दोनों को लाया जाएगा इनके अगेंस्ट। जितेश शर्मा की बात करें तो जितेश शर्मा का बैटिंग नीचे ही आता है, फिर भी दो टाइप के गेंदबाजों के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं। सैम करन ये भी डेथ में जनरली बैटिंग करने आते हैं, तो ये कुछ खास मैचअप उतना रहेगा नहीं। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट मैचअप्स और पूरा प्लेयर वाइज एनालिसिस, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा।
तो दोस्तों Dream11 team की बात कर लेते हैं, स्टार्ट करते हैं। विकेट कीपर में कॉनवे सबसे बेस्ट ऑप्शन होंगे। बैटिंग सेक्शन में धवन, गायकवाड़ ये दोनों ही अच्छे ऑप्शन होंगे। रहाणे अगर बैटिंग फ्रेंडली होता है या बैलेंस होता है तो मैं लूंगा, अगर स्लो विकेट होगा तो फिर मैं रहाणे को ड्रॉप करूंगा most probably. Shivam Dube batting friendly पे आप रिस्क ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं ऑलराउंडर्स में जडेजा मस्ट पिक होंगे। मोइन अली एक ठीक ठाक ऑप्शन होंगे, दो ओवर बॉलिंग न ज़्यादा अच्छे न ज़्यादा खराब बोलेंगे। हाँ वही स्लो विकेट हो जाएगा तो अच्छे ऑप्शन रहेंगे। लियाम लिविंगस्टन आपको कुछ ओवर्स बॉलिंग भी करेंगे, प्लस तगड़े हिटर हैं इसलिए मैंने इनके साथ इनको भी लिया हुआ है। Sam Curran must have pick रहेंगे। सिकंदर रजा सामने लेफ्ट हैंडर्स ज़्यादा हैं तो क्या पता एक दो ओवर बॉलिंग में भी मिल जाए और आगे बीस पच्चीस रन भी बना दें चौथे नंबर पे, तो एक ठीक ठाक ऑप्शन हो जाते हैं। नीचे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं होगा। बॉलिंग में अर्शदीप, रबाडा दोनों ही अच्छे ऑप्शन होंगे।
इन दोनों को ही आपको कवर करना चाहिए। तिच्छड़ा मोस्टली सेकेंड बॉलिंग में ज़्यादा अच्छे पिक होंगे। हाँ, अगर स्लो विकेट हुआ तब आपको कवर करना चाहिए आराम से, तब इनके विकेट लेने के चांसेस बढ़ जाएंगे, नहीं तो फर्स्ट इनिंग में बहुत ज़्यादा विकेट इनको नहीं मिलता है। आगे बढ़ते हैं, राहुल चहर फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है, मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा जीएल में ट्राई कीजिए, लेकिन अगर स्लो विकेट होता है जैसा एकदम रैंक टर्नर आता है चेन्नई का, तब आप इनको ट्राई कर सकते हैं, बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक रहेंगे। तुषार देशपांडे लगातार विकेट पे विकेट लिए जा रहे हैं, इसलिए मैंने इनको कवर किया हुआ है। हालांकि बॉलिंग उतनी अच्छी नहीं रही है, लेकिन विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं। नीचे चलेंगे तो पाठीराना है, फर्स्ट बॉलिंग के केस में आप इन पर रिस्क ले सकते हैं, नहीं तो बहुत अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो सैम करन, कॉनवे और उसके अलावा शिखर धवन, गायकवाड़, ये कुछ अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन है। स्लो विकेट हो जाता है तो जडेजा भी एक अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन आपके लिए रहेंगे। फिलहाल के लिए करण को मैंने कैप्टन किया है, कॉनवे को बीसी, आप इसका रिवर्स भी कर सकते हैं। वहीं आपके पास धवन और गायकवाड़ भी ठीक ठाक कैप्टनसी ऑप्शन रहेंगे। सीवीसी खुद का रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। तो दोस्तों ये थी मेरी टीम जिसके साथ मैं जा सकता हूँ, आप अपने हिसाब से इसमें चेंजेज कर सकते हैं। जिसने भी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दे, और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ऐसा ढेर सारे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, और नीचे टेलीग्राम चैनल का भी लिंक है उसे जरूर ज्वाइन कर दीजिएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट आपको वहीं मिलेगा। धन्यवाद।